हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक मैं चैनल याफ्ट गेमिंग तो कैसे हो आप सब हो बिलकुल ठीक होंगे सो फाइनली दोस्तों जिस दिन जिस टाइम जिस पल्स और जिस चीज का हमें बेसबरी से इंतजार था सीजन 14 वह अभी आही गया है तो आपका भाई आज आपको सीजन 14 के आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर करेगा और आज के पूरे वीडियो में आपका भाई आपको पूरे रोयल पास के रिवाट्स दिखाएगा और इस बार के जो रिवाट्स है दोस्तों पिछले सीजन से काफी ही जादा मसत है और काफी ही जादा एक्स्ट्रा है और ज चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी दिक्कत के तो दोस्तों अगर बात करें वान टू हंडर्ड आर्पी की तो आपको काफी ज्यादा लेजंडरी आइटमेस मिलने वाली है जो फॉस्ट आर्पी पे आपको मिलेगी ब्लैक कमांडर सेट और नाइट कमांडर सेट मुलत घृहीरात में निकलती है जो नाइट कमांडर सेट नाम लिगा और उसके साथ rebel company मिलने वाली है एक legendary shotgun की skin ये काफी मस्त है legendary shotgun की skin तो काफी ज़्यादा मस्त है और उसके बाद जो आपको मिलने वाला है 5 RP पे 5 RP पे आपको एक headgear मिलने वाला है 5 RP पे देखेंगे आपको एक headgear, must सा headgear night commander headgear है ये मतलब night commander suit के साथ match करने वाला headgear है और उसके बाद जो आपको मिलने वाला है वो है 15 RP पे 15 RP पे आपको एक emote मिलने वाला है और ये emote कुछ अलग से तरीके का है यानि यहाँ पे लिखा हुए वैसे hey do you think you can hit me chair park only मतलब ये आपको only ही chair park में use कर सकते हूँ मुझे तो ऐसा ही लगता है बाकी देखो अगर हम royal pass buy करने के बाद ही इसको पता चलेगा कि हम इसे कहां use कर सकते है use करने के बाद ही पता चलेगा और जो next आपको मिलने वाला है 20 RP पे तो 20 RP पे मैं आपको दिखाता हूँ आपको क्या मिलने वाला है 20 RP पे आपको एक मिलने वाली है हेलमेट की स्किन rose unicorn helmet तो यह सीजन का helmet तो काफी ज़्यादा मस्ता है मतलब काफी ज़्यादा अच्छा है औरो से काफी अच्छा लगा मुझे इतना खास भी निए लेका ठीक है मतलब इसे मड़ा भी नहीं कहा सकते है और 25 RP पे पे पें की स्किन pen ki skin भी इतनी khас nे लगी मुझे पतारो pen ki skin इतनी khas नहीं लगी इससे काफ़ी अच्छी – pen ki skins आ गई है और 20 RP पर आपको मिलने वाला है icon रेड रोल सेट icon road set की dress मिलने वाली है तो ये भी dress काफ़ी मस था और इस helmet के साथ तो काफी ज़्यादा अच्छी लग रही है और उसके बाद आपको जो मिलने वाला है 35 35 RP पे आपको एक यह वाला headgear मिलने वाला है और यह headgear भी अच्छा है और यह शायद मेरे ख्याल से night commander set के साथ चलेगा यहाँ night commander set के साथ और 40 RP पे आपको मिलने वाली है ओपी दोस्तो वैसे तो मुझे सच बताऊं तो season 12 की season 12 की plane की skin better लगी थी इतनी खास यह तो नहीं लगी लेकिन season 12 की ज़्यादा बैटर थी और उसके बाद आपको जो मिलने वाला है वह 50 RP पे 50 RP पे आपको nade की skin मिलने वाली है इस बार की nade की skin अच्छी है काफी अच्छी है सच बता रहा हूँ पिछली बार से तो काफी ज्यादा अच्छी है पिछली बार इतना खास नहीं लगा था नेड की skin और उसके बाद जो आपको मिलने वाला है 55 RP पे एक frame है Season 14 का frame है ये भी इतना खास नहीं है और उसके बाद जो मिलने वाला आपको मिलेगा वो 60 RP पे I think होगा ये 65 पे 65 पे है Headgear की skin और उसके बाद 70 RP पे आपको एक back की skin मिलने वाली है red से color की back की skin तो काफी ज़ादा है इन्होंने अच्छी दिया Headgear की के तो मतलब कुछ यूनीक सा लेकिन ये commander set के साथ नहीं अच्छी लग रही इतनी Red commander set के साथ तो नहीं इतनी अच्छी लग रही लेकिन match कर नहीं रही खच बता रहो ये थोड़ा का मतलब funky सा दे रही है और 60RP पर आपको दोस्तों मिलने वाला है M4 की skin तबाई दोस्तों love you M4 सच में यार M4 तो सबकी फेवरेट होती है hope आपकी भी फेवरेट होगी और आपको 85 पर ये emote मिलने वाला दोस्तों emote ये देखे मतलब करते ही जैर क्या dance कर रहा है ये तो और इस emote के बाद आपको मिलने वाला है जो 90RP पर इसकी headgear मिलने वाला है headgear ये एक हिसाब का headgear की type कही है 90RP पर मिलने वाला है और 100RP पर आपको इसके बाद मिलने वाली है ये dress को कुसम से ने dress सबसे जादा तबाई है मैने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था season 14 वाली वीडियो में कि यह DRESS 100 RP की काफी ही जादा मस्त है यह DRESS इन की इस season की best है season 14 की best dress यही है इस season के rewards तो काफी ही जादा मस्त है इस season के royal pass के reward तो काफी जादा best है और अब हम बात करते हैं जिन भाई ने रोयल पास नहीं खरीडना या नहीं बाई किया या नहीं बाई करना या कोई भी रीजन हो जासा भी हो उनको क्या रिवोर्ट्स मिलने वाले हैं इसमें 1-100 आरपी के बीच-बीच में चलिए मैं आपको दिखाता हूं तो वन आरपी पे आपको कुछ इतना खास नहीं मिलने वाला है उसके बाद आपको मिलने वाला है सबसे लेजेंडरी टवंटी आरपी पे ही andar。」 टॵंटी आरपी पर आपको मिलने वाली है एक एमोट और वैसे ये इमोट तो मुझे लगता है सच बता हूं तो मुझे लगता है यह प्रीफायर की कोपी है लेकिन जैसा भी है ठीक है हम काम चला लेंगे उसके बाद हमें 30 पर मिलने वाला है यह पैराशूट की स्किन यह सीजन 14 पैराशूट की स्किन है यह काफी ज्यादा अच्छी है ठीक ठाक है मतलब चल जाएगी हम चुन है लिए तो और आपको उसके बाद मिलने वाली है 40 पर यह 3 कूपन से लिए मतलब उसके बाद हमें 50 पर ही कुछ लेंटरी देखने को मिलेंगा और फिफटे यार्पी पर आपको कि M4 16 मिलने वाली है M4 16 की स्किन कावी तब आई है और उसके बाद 60 पे भी आपको इतना लेजेंडरी कुछ नहीं मिलने वाला है उसके बाद तो सारा खाली होता है मतलब ठीक है अगर देखे इस हिसाब से तो हमें काफी ज्यादा बेस्ट मिल गा विदाउट रोयल पास भी है दोस्तों काफी ज्यादा यथ और एस सीजन का तो स्थमय तो बैस्त जो और अभं बात करते हैं लीकौ की सि की बात करें तो हमें घुल्डन टाइमंड या इस बीन लेट आए है चलिए हम पीका धाता हम है को तो आपको आपको ब्सक्राइब आंपको बिलने वाली यह ध् और उसके बाद मिलने वाला है आपको Diamond Tire पर यह M24 की Skin सच में इस M24 पर तो मेरा दिल लागया और यह अची लगी है काफी होरो की Skin से और आश पर आपको मिलने वाला है यह पराश Victoria की Skin हाँ दोस्तो आश टायर पर हमें यह पराशुट की Skin मिलने वाली है और उसके बाद कौन केर पे आपको पता ही है जैसे फ्रेम मिलता है सीजन 14 का तो फ्रेम मिलने माला है तो दोस्तो बात करें अगर पूरे इस रोयल पास 14 की तो मुझे काफी ज़्यादा बेस्ट लगा है और आपको लगा कि नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बताना और दोस्तो वीडियो पसंद आई हो आपको लाइक कमेंट जरूर करना अपने दोस्तों के साथ शेयर करना तो भूलना मत और अगर पबजी के इंकलोड किसी भी भाई को को वीडियो चाहिए हो तो मुझे इंस्टागाम पे डिम कर सकता है अगर 500 यूसी आप जीतना चाहते हैं तो मेरी इससे पहले वाली वीडियो यानि की सीजन 14 रोयल पास वाली वीडियो को जरूर देखना और वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो मिलते हैं दोस्तों आपको नई वीडियो में भूलेगा नहीं दो झाल झाल